नमस्कार प्यारे साथियों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। हम लोग कर रहे हैं class 12 की chemistry और चल रहा है चैप्टर नंबर 4। पिछले वीडियो में जाना गया अभिक्रिया की अर्ध आयु, और इसमें जो टॉपिक हम लोगों ने कवर किया वह था शून्य कोटि की अभिक्रिया की अर्ध आयु और प्रथम कोटि की अभिक्रिया की अर्ध आयु, और इसके साथ साथ इससे रिलेटेड जो फार्मूला था उसको भी हम लोगों ने कवर कर लिया है। इसके साथ ही साथ NCERT में इससे रिलेटेड जो एग्जाम्पल दे रखे हैं उस एग्जाम्पल को भी हम लोगों ने हल किया, और उम्मीद करते हैं कि वह वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, और यदि अभी तक आपने उसे देखा नहीं है तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, उसे जरूर देखें। इस वीडियो में इस चैप्टर का एक और टॉपिक हम कंप्लीट करेंगे जो होगा क्या, छदम प्रथम कोटि अभिक्रिया, यानी कि स्यूडो फर्स्ट आर्डर रिएक्शन। और इसके साथ ही साथ जो पाठ्य निहित प्रश्न दिया हुआ है उस प्रश्नों को भी किया जाएगा हल। तो जुड़े रहें Narayan Sir Classes के साथ। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को सेट करना है और इसे अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है। तो शुरू कर देते हैं आज का सेशन, और जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो है क्या, तो छदम प्रथम कोटि अभिक्रिया। ये है क्या, स्यूडो फर्स्ट आर्डर रिएक्शन। तो कुछ ऐसी रासायनिक अभिक्रियाएं होती है जो देखने में प्रथम कोटि की अभिक्रिया नहीं लगती है, लेकिन वह प्रथम कोटि की अभिक्रिया ही होती है। ऐसी ही अभिक्रिया को कहा जाता है छदम प्रथम कोटि अभिक्रिया। क्या कहा हमने कि कुछ ऐसी रासायनिक अभिक्रिया है जो देखने में प्रथम कोटि की अभिक्रिया नहीं लगती है, लेकिन वह प्रथम कोटि की ही अभिक्रिया होती है। एक्चुअली इसमें होता क्या है कि दो अभिकारक में से कोई एक अभिकारक अत्याधिक मात्रा में उपलब्ध होता है, और जिस कारण से अभिक्रिया के दौरान उसकी बहुत कम मात्रा लगती है, ना के बराबर मात्रा लगती है और उत्पाद बन जाता है। तो इस प्रकार से जो अत्याधिक अभिकारक है वह स्थिर हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है, जिस कारण से यह अभिक्रिया प्रथम कोटि की हो जाती है। तो कहने का मतलब है कि कुछ ऐसी रासायनिक अभिक्रिया होती है जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया न लगते हुए भी वह प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है, और ऐसी अभिक्रियाओं को कहा जाता है प्रथम कोटि की अभिक्रिया, यानी कि छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया। और यहाँ पे इसका परिभाषा देखा जाए, क्या हमने कहा कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जो देखने में प्रथम कोटि की न लगे लेकिन वह प्रथम कोटि की अभिक्रिया हो, क्या हो, प्रथम कोटि की अभिक्रिया हो। इसमें लिखा गया है ये कि इसमें दो अभिकारकों में से एक की मात्रा अत्याधिक ली जाती है। दो अभिकारक होंगे और उसमें से एक की मात्रा अत्याधिक ली जाएगी, और ऐसी अभिक्रिया को कहते हैं छदम प्रथम कोटि अभिक्रिया।
अब इसको हम एग्जाम्पल से समझेंगे। ऐसे तो परिभाषा तो हो गया, परिभाषा से आ, इतनी चीजें जो है डिटेल्स में नहीं समझ में आएगा, लेकिन यहाँ पे हम क्या करते हैं कि इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। किससे समझा जाए? एग्जाम्पल से। तो ध्यान देना है, सबसे पहला हम उदाहरण लेते हैं। उदाहरण है क्या, तो एथिल एसीटेट की अभिक्रिया जल से कराया जाए। किससे कराया जाए? एथिल एसीटेट, यहां पे लिखते हैं एथिल एसीटेट की अभिक्रिया किससे कराया जा रहा है? जल से, यानी कि पानी से, जल से। तो बन क्या रहा है इसमें, बनेगा क्या? तो बन रहा है आ, एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, और इसके साथ साथ बन रहा है एथेनॉल, एथेनॉल। ये रिएक्शन दिया हुआ है किताब में, यह रिएक्शन दिया हुआ है। इसका हम क्या करते हैं कि आ, सबसे पहले आ, इस रिएक्शन को लिख लेते हैं। तो इसका सूत्र होता है एथिल एसीटेट का क्या होता है, C H three C O O C two H five, और पानी का तो सभी लोगों को पता है क्या होता है, एच टू ओ। और इसमें बन क्या रहा है, एसिटिक अम्ल C H three C O O H और plus ethanol C two H five O H. तो ये है रिएक्शन। और इस अभिक्रिया में देखा जाए कि देखने में यह जो है प्रथम कोटि की नहीं लग रहा है, यहाँ पे दो अभिकारक भाग लिया है, एक ये और एक ये, तो यह द्वितीय कोटि की हो सकती है, क्योंकि हमने पहले अभिक्रिया की कोटि के बारे में डिस्कशन किया हुआ है और आप लोग उसे देखे होंगे और आप लोगों को यह भी समझ में आ रहा होगा कि अभिक्रिया द्वितीय कोटि की हो सकती है, लेकिन देखने में तो लग रही है कि द्वितीय कोटि की है, लेकिन यह द्वितीय कोटि की अभिक्रिया नहीं है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, और इसीलिए इसको कहा जाएगा स्यूडो फर्स्ट आर्डर रिएक्शन, यानी कि छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया। ऐसा क्यों? तो ध्यान देना, यहाँ पे, यहाँ पे जो ये अभिकारक है ना, एक अभिकारक की मात्रा जो है, इसकी मात्रा, पानी की मात्रा अत्याधिक ली जाती है, अत्याधिक मतलब कि इससे बहुत अधिक, दूसरे अभिकारक की तुलना में बहुत अधिक मात्रा इसकी ली जाती है। कैसे? तो यदि हम यहाँ पे लेते हैं समय, समय t बराबर जीरो हो तो इसकी जो मात्रा लिया गया, मान लेते हैं कितना, तो इसका मात्रा लिया गया जीरो दशमलव जीरो एक मोल, और इसी समय पर इसका मात्रा लिया गया दस मोल। कितना मोल? दस मोल पानी का। अभी समय जो है जीरो है, यानी कि अभिक्रिया स्टार्ट नहीं हुई है, तो अभिकारक अभी शून्य बनने वाला है, अभिकारक उत्पाद शून्य बनने वाला, अभिकारक नहीं, अभी उत्पाद नहीं बन रहा है क्योंकि अभिक्रिया अभी प्रारंभ ही नहीं हुई है। और जब अभिक्रिया कुछ समय तक चलने लगती है, यानी कि प्रारंभ हो जाती है, यानी कि ले लेते हैं यहाँ पे समय बराबर टी, टी समय पर तो ये अभिकारक पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा क्योंकि इसकी बहुत ही कम मात्रा है और इसका कितना बचा मात्रा, जीरो मोल बचा, कितना, शून्य मोल। अब यहाँ पे देखा जाए कि स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक देखा जाए तो इसका भी एक है, इसका भी एक है। इसका मतलब है कि अभिक्रिया करने में जो मात्रा इसका लगा हुआ है वही मात्रा पानी का भी लगने वाला है। इसका मतलब है कि 10 में से क्या कर लेते हैं, माइनस कर देते हैं जीरो दशमलव जीरो एक मोल। जब हम इतना माइनस करेंगे तो बचेगा कितना, नौ दशमलव नौ नौ मोल। ठीक है, इतना बचने वाला है। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि जितना इसकी मात्रा लगी उतनी ही दूसरे अभिकारक की मात्रा लगेगी, क्योंकि दोनों का स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक सेम है, एक जैसा है। और जितना यहाँ पे खपत हुआ है, लगा हुआ है अभिकारक की मात्रा, उत्पाद की भी तो स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक वही है, तो उत्पाद वही बनने वाला है। इसका बनेगा जीरो दशमलव जीरो एक मोल और इसका भी बनेगा जीरो दशमलव जीरो एक मोल। बातें समझ में आ रही होंगी। तो यहाँ पे जितनी मात्रा इसकी खपत होगी अभिकारक की, अभिक्रिया करेगा जितनी मात्रा से, उतनी ही मात्रा उत्पाद बनाने वाला है। अब इसके लिए यदि हम अभिक्रिया का वेग लिखें तो वेग बराबर हो जाएगा क्या, K dash C H three C O O C two H five और उसके बाद से हो जाएगा एच टू ओ। ये अभिक्रिया का वेग हमने यहाँ पे लिखा। अब ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे ये जो अभिकारक लिया गया इसकी मात्रा अत्याधिक है और बहुत कम मात्रा इसका लगा हुआ है अभिक्रिया में, और बचा कितना है, लगभग में इतना ही बचा है दस। इसको हम लगभग में दस कह सकते हैं। इसका मतलब है कि ये जो पानी है यहाँ पे स्थिर है, क्या है, स्थिर है। इसका मतलब है कि इसका वेग में, अभिक्रिया के वेग में योगदान बहुत कम है, शून्य के बराबर है। इसलिए ये दोनों ले लिया जाएगा क्या, तो स्थिरांक के डैश और एच टू ओ को हमने माना स्थिरांक। और अभिक्रिया के वेग का स्थिरांक क्या होता है, अभिक्रिया वेग स्थिरांक क्या होता है, तो यह बताया गया है के होता है, और के बराबर हो जाता है K dash H two O, K dash H two O. अब क्या कर सकते हैं, इतने के स्थान पे हम यह मान लिख सकते हैं, लिखा जा सकता है कि नहीं, तो लिखते हैं यहाँ पे ये हो जाएगा वेग बराबर K C H three C O O C two H five. अब यहाँ पे इसकी घात है एक, इसकी घात है कितना, एक। तब हम कहेंगे क्या कि अतः यह अभिक्रिया, यह अभिक्रिया क्या है? प्रथम कोटि की है, प्रथम कोटि की है, क्योंकि जो अभिक्रिया के वेग में जो अभिकारक की सांद्रता पे जो घात आता है वही घातों का योग कहलाता है अभिक्रिया की कोटि। और यहाँ पे घात कितना है? एक है, तो यही क्या है? यह अभिक्रिया प्रथम कोटि की है। देखने में नहीं लग रही है प्रथम कोटि की, लेकिन ये जो है अभिक्रिया प्रथम कोटि की ही है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि जब देखने में नहीं लग रही है लेकिन वह प्रथम कोटि की ही है, तो यह कौन सी अभिक्रिया है? अतः यह स्यूडो फर्स्ट आर्डर रिएक्शन है, यानी कि छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, अभिक्रिया है। ये रहा यहाँ पे छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए एग्जाम्पल। और समझ में आया भी होगा क्योंकि यहाँ पे जो भी बताया जा रहा है NCERT बताया जा रहा है और आ, एक एक टॉपिक को जो है क्रम से लेकर के चला जा रहा है और NCERT को फॉलो करते हुए हम लोग चल रहे हैं। और ये एग्जाम्पल NCERT में दे रखा है। और यहाँ पे जो ये टॉपिक है इस वर्ष 2021 के लिए क्या कर दिया गया है कि हटा दिया गया, मतलब कि टॉपिक नहीं बनाया है लेकिन इसके बारे में दिया हुआ है। इससे पहले वाली बुक में यह जो है टॉपिक नंबर था कितना, 4.4। इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि इसके बारे में दिया हुआ है, इसको हटाया नहीं गया है, भले ही मेन टॉपिक हटा दिया गया लेकिन इसके बारे में चीजें दिया हुआ है, आपको समझने की आवश्यकता है यहाँ पे, और आप बुक में देख भी सकते हैं। अब हम क्या करते हैं कि एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर दूसरा ले लेते हैं, उदाहरण एग्जाम्पल नंबर दूसरा करें क्या कि इक्षु शर्करा की अभिक्रिया पानी से कराई जा रही है। इक्षु शर्करा का क्या सूत्र है? तो C twelve H twenty two O eleven, और इसकी अभिक्रिया करवाई जा रही है पानी से। बन क्या रहा है? ग्लूकोज बन रहा है C six H twelve O six, और फ्रक्टोज बन रहा है C six H twelve O six. ये क्या है? इसे कहते हैं इक्षु शर्करा, इक्षु शर्करा, इसी को सुक्रोज कहा जाता है, सुक्रोज, और इसी को केन शुगर भी कहते हैं इंग्लिश में। और ये है पानी, क्या है ये? पानी, सभी लोग जानते हैं ये पानी है। उसके बाद से ये क्या है? ग्लूकोज है, ग्लूकोज, और ये क्या है? फ्रक्टोज है, फ्रक्टोज। तो यहाँ पे ये रिएक्शन है, यह एग्जाम्पल दिया हुआ है। और यह भी क्या है? छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, क्योंकि यहां पर भी इसकी मात्रा ली गई कितना? जीरो दशमलव जीरो एक मोल, और इसकी मात्रा ली गई है कितना? दस मोल।
दस मोल। तब ये जो है बनने वाला है क्या, इसकी जितनी मात्रा खपत होगी उतनी ही मात्रा इसका भी खपत होगा, क्योंकि इसका स्टोइकोमेट्रिक गुणांक एक ही जैसा है, सेम है, और इसलिए जितना इधर लगेगा उतना इधर उत्पाद बनने वाला है। अब इस कंडीशन में भी, इस कंडीशन में भी ध्यान देना है कि जो के का मान आएगा वह कितना आएगा, के डैश एच टू ओ, ये भी स्थिर हो जाएगा। इसका मतलब है कि इसका जब हम वेग ज्ञात करेंगे तो वेग बराबर हो जाएगा के, उसके बाद से C twelve H twenty two O eleven, तो इस पर भी तो घात एक ही है, अतः यह भी क्या है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। और देखने में नहीं लग रहा था कि प्रथम कोटि की है, लेकिन ऐसे दिखाया गया तो प्रथम कोटि की है, अतः हम कहेंगे कि यह क्या है, यह भी छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, यह भी छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, अभिक्रिया है। तो ये रहा यहाँ पे छदम प्रथम कोटि वाला टॉपिक भी हम लोगों ने कर लिया कवर, और उम्मीद करते हैं कि ये चीजें आप लोगों ने समझा होगा। अब हम क्या करेंगे कि अब जो पाठ्य निहित प्रश्न दिया हुआ है, क्योंकि बुक में जो है कुछ बीच-बीच में, चैप्टर में बीच-बीच में क्वेश्चन दिया हुआ है, उसी को कहा जाता है पाठ्य निहित प्रश्न। और दो पाठ्य निहित प्रश्न इस चैप्टर का हमने करवा रखा है, और वहीं से आगे के जो बचे हुए पाठ्य निहित प्रश्न हैं उसको अब हम करेंगे हल। तो ये चीजें आप लोगों को नोट करना है, नोट्स बनाते रहना है, और एक बार इसे आप लोग नोट करें और उसके बाद से हम पाठ्य निहित प्रश्नों को करेंगे हल। प्यारे बच्चों, अभी आप लोगों ने जाना छदम प्रथम कोटि की अभिक्रिया, और उसको समझाने के लिए हमने अपना हंड्रेड परसेंट योगदान दिया है, और उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने छदम प्रथम कोटि अभिक्रिया को अच्छे से समझा होगा, और समझ में आता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अब कुछ पाठ्य निहित प्रश्नों को किया जाएगा हल। पिछले वीडियो में हम लोगों ने दो पाठ्य निहित प्रश्नों को हल कर लिया था, जो था क्या चार दशमलव एक और चार दशमलव दो। लेकिन अब हम करेंगे क्या, तो चार दशमलव तीन प्रश्न को हल करेंगे। और क्या है ये, तो ये कह रहा है कि एक अभिक्रिया ए प्लस बी से उत्पाद बन रहा है। क्या हो रहा है, ए प्लस बी से उत्पाद बन रहा है, देखना यहाँ पे। उसके बाद से इसके लिए करें कि वेग नियम कितना है, आर बराबर के ए की घात एक बट्टे में दो बी की घात दो से लिया गया है। इसका मतलब है कि यहाँ पे जो वेग है वह दे दिया है आर बराबर के ए की घात एक बटे में दो और बी की घात कितना, तो दो, ए की घात एक बटे में दो और बी की घात दो। उसके बाद से क्या कर रहा है कि अभिक्रिया की कोटि क्या है, इसमें बताना है अभिक्रिया की कोटि, अभिक्रिया की कोटि ये बताना है यहाँ पे, ठीक है। अभिक्रिया की कोटि पूछा जा रहा है, देखते हैं इसको भी हल करते हैं। पहले हमने अभिक्रिया की कोटि के लिए जो फार्मूला था उसको हमने बताया था क्या, कोटि n बराबर होता है x प्लस वाई। ये x प्लस वाई क्या है, तो अभिकारकों की सांद्रताओं के घात है, ठीक है। X क्या है, तो इस अभिकारक की सांद्रता का घात है, y क्या है, तो इस अभिकारक की सांद्रता का घात है। तो यहाँ पे x एक बटे में दो है और y क्या है, दो है। तब n बराबर हो जाएगा क्या, एक बटे में दो प्लस दो। ऐसे इसको हम यदि हम हल करते हैं तो यहाँ पे एलसीएम लिया जाए टू, तो ये हो जाएगा one plus four, one plus four, तो n बराबर हो जाएगा इतना, तब ये बराबर हो जाएगा पाँच बटे में दो, यही होगा। या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं n बराबर दो दशमलव पाँच या दो सही एक बटे में दो। तो अभिक्रिया की कोटि दो दशमलव पाँच या एक बटे में दो होगी। तो ये भी क्वेश्चन हो गया हल। अगला क्वेश्चन कर रहा है चार दशमलव चार, कौन सा है, पाठ्यनिहित प्रश्न चार दशमलव चार। देखते हैं ये क्या कह रहा है कि अणु X का Y में रूपांतरण द्वितीय कोटि की बल गतिकी के अनुरूप होता है। क्या कह रहा है कि एक अणु है X और जिसका कि Y में रूपांतरण हो रहा है, X का रूपांतरण किसमें हो रहा है, Y में हो रहा है, और किसके अनुसार, द्वितीय कोटि की बल गतिकी के अनुरूप हो रहा है। मतलब कि अभिक्रिया क्या है, द्वितीय कोटि की है, अभिक्रिया है, अभिक्रिया है। तब इसके लिए वेग हो जाएगा क्या, वेग हो जाएगा k और x की घात दो। वेग को r से प्रदर्शित करते हैं तो r बराबर हो जाएगा k x की घात दो। तो यहाँ पे हमने इस रिएक्शन के लिए वेग ज्ञात किया, रेट हमने ज्ञात कर लिया। उसके बाद से क्या कह रहा है कि यदि x की सांद्रता तीन गुनी कर दी जाए तो y के निर्माण होने के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो यहाँ पे x की घात, x की जो सांद्रता है तीन गुनी कर दिया गया, मतलब क्या कि यहाँ पे एक रेट और एक रेट और निकाला जाएगा, तो इसको आर वन कह लेते हैं। अब क्या कर रहा है कि x से तो y बन रहा है, लेकिन इसकी सांद्रता कर दिया गया तीन गुना, कितना गुना, तीन गुना। इसका मतलब है कि इसके लिए हो जाएगा आर टू बराबर के और थ्री एक्स की घात दो, क्योंकि इसकी सांद्रता कितना कर दिया गया है, तीन गुना कर दिया गया है। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पे इस तीन को बाहर निकालते हैं तो are to बराबर हो जाएगा के, और ये तीन को बाहर निकालेंगे तो इंटू हो जाएगा नाइन, और उसके बाद से हो जाएगा x की घात दो। यहाँ पे आगे और बढ़ते हैं तो are to बराबर हो जाएगा नाइन के, उसके बाद से नाइन के एक्स की घात दो। अब देखा जाए इतने के मान आर वन के बराबर है तो आर वन यहाँ पे रख सकते हैं, तब are to बराबर हो जाएगा नाइन आर वन. क्या हो जाएगा, are to बराबर हो जाएगा नाइन आर वन. इसका मतलब है कि यहाँ पे पहले के अपेक्षा नौ गुना हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पहले से पहले से नौ गुना होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x का घात वन था, x जो है x की सांद्रता एक थी तो एक y बन रहा था। जब इसकी सांद्रता कर दिया गया तीन, जब इसकी सांद्रता कर दिया गया कितना तीन, तब ये जो y जो है पहले के नौ गुना बनने वाला है, यानी कि पहले एक y बन रहा था अब नौ y बनेगा। तो ये प्रभाव होगा इस रिएक्शन से और इस वेग से। तो ये क्वेश्चन भी हो गया कंप्लीट। उसके बाद से अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार दशमलव पाँच, चार दशमलव पाँच। ये क्वेश्चन क्या है, इसमें कहा जा रहा है कि एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक एक दशमलव पाँच गुणा दस पर घात माइनस तीन प्रति सेकेंड है। इस अभिक्रिया में अभिकारक की पाँच ग्राम मात्रा को घटाकर तीन ग्राम होने में कितना समय लगेगा। क्या कहा जा रहा है कि अभिक्रिया जो है प्रथम कोटि की है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। इसमें वेग स्थिरांक के का मान दे दिया है, वेग स्थिरांक के का मान दिया है एक दशमलव पांच गुणे दस पर घात माइनस तीन सेकेंड इनवर्स, यह मान दे रखा है। करे कि इस अभिक्रिया में अभिकारक की पांच ग्राम मात्रा को घटाकर, मतलब कि यहाँ पे अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता दिया हुआ है, are not का मान दे रहा है कितना पांच ग्राम, और आर का भी मान दे रहा है, इससे घटकर कितना हो गया तीन ग्राम हो गया, यानी कि इसका भी मान दे दिया है तीन ग्राम, तीन ग्राम। अब क्या करना है यहाँ पे, तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया है और इसके लिए कह रहा है कि इतना होने में समय क्या लगेगा, समय टी का मान जो है पूछा जा रहा है। तो आपके पास प्रथम कोटि के लिए फार्मूला है और फार्मूले को लगा करके जो भी वैल्यू है उसमें रखना है और यहाँ पे आपका आंसर मिल जाएगा। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक के बराबर क्या होता है, तो होता है दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे में टी बटे में टी लॉग आर नॉट बटे में आर, ये होता है। अब क्या करते हैं कि मान रखते हैं, इस टी को इधर लेकर के आते हैं क्योंकि ये जो टी है इसी का मान पूछा जा रहा है। तब हो जाएगा टी बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे में के, के का मान कितना दिया है, इतना दिया हुआ है एक दशमलव पाँच गुने दस पर घात माइनस तीन second inverse into log R naught का मान दिया है पाँच ग्राम, आर नॉट का मान दिया है पाँच ग्राम और आर का मान दिया है तीन ग्राम। ग्राम से ग्राम तो कैंसिल हो जाएगा। अब क्या करते हैं कि पाँच में तीन का भाग देते हैं तो हो जाएगा टी बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे में एक दशमलव पाँच गुना दस पर घात माइनस तीन सेकेंड इनवर्स लॉग, और यदि हम पाँच में तीन का भाग देते हैं तो यह मान आता है कितना, एक दशमलव छः छः सात। अब क्या करेंगे, लॉग टेबल में इस लॉग का मान देखेंगे कितना, तो सबसे पहले सोलह का मान देखेंगे किस पर, छः पे, और उसी में डिफरेंस में सात का भी मान देखा जाएगा। तो लिखते हैं यहाँ पे लॉग टेबल में, टेबल में सिक्सटीन का मान, सिक्सटीन का मान छः पर कितना है, तो ये है बाईस जीरो वन। और वही डिफरेंस में देखेंगे ना, उसके डिफरेंस में सात पर, सात का मान, किसका मान, इस सात का मान देखा जाए यदि तो यह आता है कितना, अट्ठारह। दोनों को जोड़ लेते हैं, हो जाएगा बाईस एक नौ, यानी कि बाईस सौ नौ। अब यही मान जो है यहाँ पे रखा जाएगा, कहाँ पे, यहाँ पे। तो इस मान को यदि हम यहाँ पे रखते हैं तब t बराबर हो जाएगा कितना, t बराबर हो जाएगा दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे में एक दशमलव पाँच गुणे दस पर घात माइनस तीन सेकेंड इनवर्स, और ये हो जाएगा, इसका मान यहाँ पे रखते हैं तो इंटू हो जाएगा जीरो दशमलव दो दो एक नौ, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट है इसलिए इस पॉइंट को यहाँ पे लगाया गया। अब यदि आप इसका इससे गुणा करते हैं और इतने से भाग देते हैं तो जो t का मान आने वाला है फोर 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 सेकेंड आएगा। कितना आएगा, सेकेंड आएगा। तो यही हो जाएगा इसका आंसर। तो यहाँ पे चार दशमलव पाँच क्वेश्चन को भी हम लोगों ने कर लिया है कवर। अब अगला जो क्वेश्चन आता है चार दशमलव छः, करे क्या S O C L two को अपनी प्रारंभिक मात्रा से आधी मात्रा में वियोजित होने में साठ मिनट का समय लगता है। इसका मतलब है कि इसका अर्ध आयु दे रखा है। यदि अभिक्रिया प्रथम कोटि की हो तो वेग स्थिरांक की गणना कीजिए। अभिक्रिया प्रथम कोटि की है तो वेग स्थिरांक की गणना कीजिए। तो इसको जो है हम लोग यहाँ पे हल कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है कौन सा, क्वेश्चन नंबर है चार दशमलव छः।
इसका जो अर्ध आयु है टी हाफ, इसका मान दिया है 60 मिनट, ये दे रखा है ना, इसका मान दिया है कितना मिनट, 60 मिनट। अब कह रहा है कि यदि अभिक्रिया प्रथम कोटि की है तो वेग स्थिरांक की गणना करना है। किसका गणना करना है, वेग स्थिरांक के के मान की गणना करना है। और पता है कि अभिक्रिया कौन सी है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। और प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए जो अर्ध आयु होता है वह टी हाफ बराबर होता है कितना, 0.693 बटे में के। तब यहां से करेंगे तो के बराबर क्या हो जाएगा, 0.693 बटे में टी हाफ, यही होगा। इसका मतलब है कि इसी चीज को इधर लेकर के आते हैं थोड़ा सा, तो के बराबर हो जाएगा कितना, तो के बराबर हो जाएगा 0.693 बटे में टी हाफ का मान कितना दिया है, 60 मिनट। तो यदि इसका इससे भाग दिया जाए तो जो मान आएगा उसको यहाँ पे लिख देना है और मिनट ऊपर जाएगा तो आ जाएगा मिनट इन वर्ष। तो ये भी क्वेश्चन हो गया है सॉल्व। तो जो भी यहाँ तक टॉपिक बताया गया और पाठ्यनिहित क्वेश्चन था उसको भी हम लोगों ने कर लिया है कवर। और अब हम यहाँ से आगे के जो टॉपिक है अगले वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। उम्मीद करते हैं कि ये सारी चीज़ें आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया और इस चीज़ को नोट्स बनाते रहना है और नोट्स पे लिखते रहना है और अभ्यास करते रहना है। जो भी चीज़ें बताया जा रहा है उसका रिवीजन करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यदि रिवीजन नहीं करेंगे, इसको ऐसे वीडियो को देखकर पढ़ करके यदि छोड़ देंगे तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है जब तक आप अभ्यास नहीं करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं और मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहे Narayan Sir Classes के साथ। Good bye.